Dussehra के दिन हैदराबाद में बांग्लादेश की जो दुर्दशा हुई वह रावण की भी नहीं हुई होगी, क्योंकि युद्ध में मरने से पहले प्रभु श्री राम के हाथों रावण भी इतना नहीं पिटा था जितना भारतीय बल्लेबाजों ने बांग्लादेश के गेंदबाजों को पीटा है। Team India के बल्लेबाजों ने चौके छक्कों की आतिशबाजी करके इतना धुआं कर दिया जितना शायद रावण, कुंभकर्ण और मेघनाद के पुतलों के जलाने से भी नहीं हुआ होगा। भारतीय बल्लेबाजों की आतिशबाजी का आलम यह था कि 50 ओवरों के वनडे मैच टीमें जो 300 रनों का आंकड़ा छूने की कोशिश करती हैं, उसे Team India ने केवल 20 ओवर में दो सौ सत्तानवे रन बनाकर लगभग सारे तोड़ दिए। भारतीय टीम ने इतने रिकॉर्ड्स बना दिए कि आप गिनते रह जाएंगे, लेकिन रिकॉर्ड्स खत्म नहीं होंगे। टी बीस में किसी भी टेस्ट प्लेइंग नेशन के द्वारा जो सर्वाधिक रनों का रिकॉर्ड है वह आज टूट गया। इससे पहले अफगानिस्तान का रिकॉर्ड था, उसे India ने तोड़ दिया। दो सौ सत्तानवे रन बन गए और यह अब तक के हाईएस्ट हैं। वैसे सबसे ज़्यादा रनों का रिकॉर्ड नेपाल का है, लेकिन Nepal is not a test playing nation, वो एसोसिएट कंट्री है। तो इंटरनेशनल टीमों के जो रिकॉर्ड हैं, इंटरनेशनल Cricket में टेस्ट प्लेइंग नेशन में India नंबर वन हो गया है। इस रिकॉर्ड के पीछे तबाही, धुआंधार, जबरदस्त, ताबड़तोड़ और ऐसे पांच शब्द आप कमेंट बॉक्स में भी जरूर लिखना वाली बल्लेबाजी करने वाले Sanju Samson और Suryakumar Yadav का बहुत बड़ा योगदान रहा। Sanju Samson ने सैंतालीस गेंदों पर एक सौ ग्यारह ठोके तो सूर्यकुमार ने पैंतीस गेंदों पर पचहत्तर ठोके। और फिर इनके बाद Hardik Pandya और Riyan Parag ने भी शायद Dussehra के लिए ये जबरदस्त आतिशबाजी तैयार की हुई थी। Hardik Pandya ने जहां 18 गेंदों में सैंतालीस रन बनाए तो वहीं Riyan Parag ने 13 बाल पर 34 रन ठोके और India ने रिकॉर्ड्स की लड़ी और झड़ी लगा दी। T20 अंतर्राष्ट्रीय में भारत ने न सिर्फ अपना सबसे विशाल टोटल बनाया बल्कि दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा स्कोर बना दिया। इससे पहले नेपाल ने मंगोलिया के सामने 2023 में 20 ओवरों में 314 रन बनाए थे, लेकिन आईसीसी के फुल मेंबर नेशन की लिस्ट में अब Team India टॉप पर है। हैदराबाद के मैदान में टॉस जीतकर Team India के कप्तान Suryakumar Yadav ने पहले बल्लेबाजी करने का फैसला किया। इसका पूरा फायदा Sanju Samson ने उठाया, जबकि अभिषेक शर्मा चार गेंद में चार रन बनाकर चलते बने। तेईस रन पर पहला विकेट गिरने के बावजूद Sanju Samson नहीं रुके और उन्होंने ताबड़तोड़ शॉट्स लगाना जारी रखा, जबकि Suryakumar Yadav ने उनका बखूबी साथ निभाया।
Sanju Samson ने अपनी पारी के दौरान बांग्लादेश के स्पिनर रिशाद हुसैन की पाँच लगातार गेंदों पर पाँच छक्के लगाए, जबकि 40 गेंदों पर भारत के लिए दूसरा सबसे तेज T20 अंतर्राष्ट्रीय शतक जमाया। इससे पहले Rohit Sharma ने भारत के लिए 35 गेंदों में T20 अंतर्राष्ट्रीय शतक ठोका था। T20 अंतर्राष्ट्रीय मैचों में फुल मेंबर नेशन के बैटर द्वारा बनाए गए सबसे तेज शतक। डेविड मिलर 35 गेंद बनाम बांग्लादेश, Rohit Sharma 35 गेंद बनाम श्रीलंका, जॉनसन चार्ल्स उनतालीस गेंद बनाम दक्षिण अफ्रीका, Sanju Samson 40 गेंद बनाम बांग्लादेश। T20 अंतर्राष्ट्रीय में किसी विकेटकीपर द्वारा सबसे तेज शतक केवल फुल मेंबर नेशन। 40 गेंद Sanju Samson बनाम बांग्लादेश 2024, 43 गेंद जोश इंग्लिस बनाम स्कॉटलैंड 2024, 43 गेंद क्विंटन डी कॉक बनाम वेस्टइंडीज 2023, 48 गेंद फिल साल्ट बनाम वेस्टइंडीज 2023। शतक जड़ने के बाद Sanju Samson ने कुछ आकर्षक शॉट्स लगाए, लेकिन सैंतालीस गेंदों में 11 चौके और 8 छक्के से 111 रन बनाकर वह चलते बने, जिससे दूसरे विकेट के लिए Suryakumar Yadav और संजू के बीच बांग्लादेश के खिलाफ सबसे अधिक रनों की साझेदारी का रिकॉर्ड दर्ज हो गया। T20 अंतर्राष्ट्रीय मैचों में बांग्लादेश के खिलाफ सबसे बड़ी साझेदारी एक सौ तिहत्तर Suryakumar Yadav और Sanju Samson हैदराबाद 2024, एक सौ अड़सठ क्विंटन डी कॉक और रिली रोसो सिडनी 2022, एक सौ बयालीस कामरान अकमल और सलमान बट सेंट लूसिया 2010, एक सौ इकतीस बाबर आजम और मोहम्मद हफीज लाहौर 2020। Sanju Samson के शतक के बाद Suryakumar Yadav ने 35 गेंदों में 8 चौके और 5 छक्के से 75 रनों की ताबड़तोड़ पारी खेली, जबकि इसके बाद अंत में रही सही कसर Hardik Pandya और Riyan Parag ने पूरी कर दी। Parag ने जहां 13 गेंद में एक चौके और चार छक्के से 34 रन बनाए, वहीं Hardik Pandya ने 18 गेंदों में चार चौके और चार छक्के से सैंतालीस रन की पारी खेली, जिससे भारत ने 20 ओवरों में 6 विकेट पर दो सौ सत्तानवे रन का विशाल स्कोर खड़ा किया। इस दौरान भारत ने 22 छक्के और 25 चौके से कुल सैंतालीस बाउंड्री लगाई, जो कि T20 अंतर्राष्ट्रीय मैच में भारत के द्वारा लगाई गई अभी तक की सबसे अधिक बाउंड्री है। T20 अंतर्राष्ट्रीय मैचों में एक पारी में सबसे ज्यादा बाउंड्री सैंतालीस भारत बनाम बांग्लादेश हैदराबाद 2024, बयालीस भारत बनाम श्रीलंका इंदौर 2017।
बयालीस दक्षिण अफ्रीका बनाम वेस्टइंडीज सेंचुरियन 2023, इकतालीस अफगानिस्तान बनाम आयरलैंड देहरादून 2019, इकतालीस श्रीलंका बनाम केन्या केप टाउन 2007। तो दोस्तों, अगर जानकारी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।